हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा छः के एडकेट अभ्यास पुस्तक के सामाजिक विज्ञान के अध्याय तीन को। इस अध्याय का नाम है बच्चों आरंभिक नगर। तो इस अध्याय का जो प्रश्न क्रमांक एक है वो है हड़प्पा कालीन किस संरचना में पानी का रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के चारकोल की परत चढ़ाकर तैयार किया जाता था? तो ये थे बच्चों महान स्नानागार। प्रश्न क्रमांक दो है, ये है हड़प्पा सभ्यता का कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? तो ये बच्चों धोलावीरा तीन भागों में विभाजित था। प्रश्न क्रमांक तीन है बच्चों सुमेलित कीजिए। तो ये पहला है पत्थर और शंख। तो पत्थर और शंख बच्चों प्राकृतिक वस्तुएँ होती हैं, तो इसे इससे मिला देंगे। फयांस ये कृत्रिम वस्तु होती हैं, ये इससे ये मिल गया। पत्थर की मोहर ये हड़प्पा सभ्यता में मिली थी। मन का चमकाना ये विशेषज्ञों का कार्य होता है। तो इस तरीके से ये प्रश्न हो जाता है। प्रश्न क्रमांक चार है हड़प्पा सभ्यता के पतन का कारण था। तो ये सारे के सारे कारण बताए गए हैं बच्चों। अभी एक्चुअल रीज़न नहीं पता कि वो किस तरीके से वो ख़त्म हुई हड़प्पा सभ्यता, लेकिन सबने अपने अपने अंदाजे लगाए, तो ये इसका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। प्रश्न क्रमांक पाँच है मोहनजोदड़ो के महान स्नानागार की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो इसकी पहली विशेषता है इसमें तालाब को बनाने के लिए ईंट और प्लास्टर का प्रयोग किया गया है। दूसरी विशेषता है इस सरोवर में उतरने के लिए दोनों तरफ सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। प्रश्न क्रमांक छः है हड़प्पा के नगरों से पुरातत्वविदों को कौन कौन सी चीज़ें प्राप्त हुई हैं? तो इसका उत्तर होगा पुरातत्वविदों को तांबे और कांसे के औजार, हथियार, बर्तन, सोने एवं चांदी के गहने प्राप्त हुए हैं। प्रश्न क्रमांक सात है हड़प्पाकालीन नगरीय व्यवस्था की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। तो पहली व्यवस्था है इन नगरों के घर एक या दो मंजिला थे। दूसरी है हड़प्पाकालीन नगरीय व्यवस्था उत्तम थी। तीसरी है कुछ घरों में कुएं भी होते थे। प्रश्न क्रमांक आठ है हड़प्पाकालीन नगरीय जीवन का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे हड़प्पाकालीन हड़प्पा काल में लोग खास इमारत बनाने में जुटे रहते थे। यहाँ के शासन दूर शासक दूर दूर से बहुमूल्य वस्तुओं को मंगवाते थे। यहाँ शिल्पकार स्त्री पुरुष रहते थे। प्रश्न क्रमांक नौ है कच्चा माल किसे कहते हैं, कोई दो उदाहरण लिखिए। तो उत्तर है कच्चा माल उन पदार्थों को कहते हैं जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं, जैसे मिट्टी, सीप आदि। प्रश्न क्रमांक दस है हड़प्पा सभ्यता के लोग कौन कौन से खनिज धातु से परिचित थे, उनका आयात वे किन प्रदेशों से करते थे? तो इसका उत्तर होगा हड़प्पा सभ्यता के लोग तांबा, लोहा, चांदी आदि धातुओं से परिचित थे। वे इनका आयात राजस्थान, पश्चिम बंगाल, ईरान, अफगानिस्तान, कर्नाटक, गुजरात आदि प्रदेशों से करते थे।
प्रश्न क्रमांक ग्यारह बच्चों, आरंभिक नगर के लोग भोजन में कौन कौन सी चीज़ों का उपयोग करते थे? तो इसका उत्तर होगा, हड़प्पा सभ्यता के लोग खाने में अनाज के रूप में गेहूँ, जौ, दाल, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों का और दूध, घी, मछली, हिरण आदि का प्रयोग करते थे। प्रश्न क्रमांक बारह है, हड़प्पा सभ्यता की कृषि एवं पशुपालक के बारे में प्राप्त जानकारी का वर्णन कीजिए। इसका उत्तर है, हड़प्पा सभ्यता के लोग गेहूँ, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों आदि के कृषि के रूप में उगाते थे तथा गाय, भैंस, भेड़ और बकरियाँ आदि का पशुपालन करते थे। प्रश्न क्रमांक तेरह है, हड़प्पाकालीन नगरों की धोलावीरा और लोथल की प्रमुख विशेषताएँ लिखिए। तो इसका उत्तर है, धोलावीरा यहाँ साफ पानी मिलता था और ज़मीन उपजाऊ थी। धोलावीरा नगर तीन भागों में विभाजित विभक्त था। इसके चारों ओर ऊंची ऊंची दीवारें बनी थीं। लोथल लोथल में कीमती पत्थर जैसे कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। अब बच्चों, जो प्रश्न क्रमांक चौदह है वो है दिए गए रेखा मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाए दर्शाएं। तो यहाँ पर कुछ जगहों के नाम दिए बच्चों, इन्हें हमें मानचित्र में दर्शाना है। तो इसके लिए आप बच्चों प्रश्न क्रमांक आपकी किताब का जो तेईस है उस वहाँ पर जाइए, वहाँ पर एक मानचित्र दिया है, उसमें से देखकर इन जगहों के नाम इस मानचित्र में आसानी से दर्शा सकते हैं। तो बच्चों, इसी प्रश्न के उत्तर के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। आई थिंक ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।